Hello cadet, Jai Hind to everyone, once again you are most welcome in your channel army boys Gyan Sagar. आज के वीडियो में हम लोग अगेन NCC B certificate 2024 के लिए जो इंपॉर्टेंट objective क्वेश्चन है वो करेंगे। एंड इस वीडियो में स्पेशल है कि हम लोग PREVIYOUS YEAR के क्वेश्चन करेंगे 2022, 23, 24 जो रिसेंट में हुआ 10 फरवरी एंड अभी जो 10 मार्च को भी एग्जाम हुआ बी सर्टिफिकेट का, उसके भी क्वेश्चन करेंगे एंड साथ ही साथ कुछ नए ऐड वाले भी क्वेश्चन करेंगे। सो, सबसे पहला टॉपिक हम लोग जो देखेंगे वो है personalitydevelopment and leadership का। ओके, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। एंड बहुत सारे क्वेश्चन ऐसे हैं जो PREVIYOUS YEAR के भी हैं एंड उसके साथ साथ कुछ क्वेश्चन है जो मुझे इंपॉर्टेंट लगा वो है। ओके, एंड सबसे पहला क्वेश्चन क्या है, two or more people interacting to achieve a common goal. ध्यान से देखिएगा, सेम क्वेश्चन को ना, अ, इस बार जो 10 मार्च को एग्जाम हुआ उसमें थोड़ा बस क्वेश्चन को घुमा के पूछा था, अदरवाइज आंसर सेम है। क्या है, जब दो या दो से अधिक लोग एक साथ मिलके कोई एक लक्ष्य या फिर कोई एक गोल को प्राप्त करने के लिए एकत्रित होते हैं उसे क्या कहते हैं, गोल, ग्रुप, टीम या डी नन, उसको बोलते हैं टीम। ओके, जब दो या दो से अधिक लोग एक साथ मिल जाते हैं एंड कुछ एक कॉमन गोल, सपोज कुछ एग्जाम की तैयारी के लिए मिलते हैं, बात करते हैं, तो एक टीम बनाते हैं, उसको बोलते हैं टीम आंसर। ओके, ये क्वेश्चन सेम पूछा गया था 10 मार्च में, तो बस थोड़ा क्वेश्चन घुमा के था, आगे वो क्वेश्चन को भी देखेंगे हम। नेक्स्ट है second number, it is a code of behaviour. क्या है, code of behaviour for living in society. Society में रहने के लिए हमें कुछ चीज़ों का फॉलो करना पड़ता है। क्या, एक है, पहला नंबर है इटिक्वेट्स। इटिक्वेट्स को बोलते हैं शिष्टाचार। बी स्किल होना चाहिए सोसाइटी में ल-, रहने के लिए, नो मैटर है आपके पास स्किल ना हो तब भी आप सोसाइटी में रहते हो। गुड मैनर्स या D A N C. So इसका राइट आंसर होगा D number A N C. Society में रहने के लिए हमारे शिष्टाचार और एक अच्छे व्यवहार की जरूरत होती है, ना कि कोई skill. Okay, next third number question क्या है हमारा, which body part can be used for telling personality. व्यक्तित्व को बताने के लिए शरीर के कौन से अंग का उपयोग किया जा सकता है। बॉडी मतलब आपको तो पता है ना, हमारे बॉडी लैंग्वेज से ही पता चल जाता है इस आदमी का पर्सनालिटी कैसा है। सबसे पहले आई, आंखों से भी हम लोग बता सकते हैं, बता, बताया जाता है कि पर्सनालिटी कैसा होगा। Posture of the body, body posture से भी पता चलता है। एंड टोन ऑफ स्पीच, किस टोन में वो बोल रहा है, गुस्से से बोल रहा है, प्यार से बोल रहा है। And D all of the above. Right answer है ऑल ऑफ द अबव। सब तरीके से हमारे पर्सनालिटी को बताया जा सकता है और जज किया जा सकता है। Because इंटरव्यू में आप जाओगे तो आपके वो पोस्चर और बॉडी का पोस्चर देखेंगे, आप कैसे बोल रहे हो वो देखेंगे, ये सब मेंटेन करता है हमारे पर्सनालिटी को। नेक्स्ट फोर नंबर क्या है, communication has been made up from Latin word. ये PREVIYOUS YEAR का क्वेश्चन है, ये कम्युनिकेशन लेटिन के किस शब्द से बना है? कॉम्यू से, कम्युनिटी से, या कॉम्यूज से, या डी नन। राइट आंसर होगा कॉम्यूज से। ओके, इससे बना है कम्युनिटी, कम्युनिकेशन वर्ड। नेक्स्ट है five number, SWOT, S O O T analysis is useful. SWOT क्यों उपयोगी है? सेल्फ अवेयरनेस के लिए, इटिक्वेट के लिए, leadership के लिए, personalitydevelopment. देखिए सबसे पहले एस का मतलब होता है ना स्ट्रेंथ, क्या? S T R E N T H E S, आपका स्ट्रेंथ। ओके, एंड डब्ल्यू से होता है वीकनेस, आपका जो वीकनेस, क्लियर है। एंड ओ से हो गया अपॉर्चुनिटी, आपको कोई भी अपॉर्चुनिटी आता है। एंड टी से हो गया आपका थ्रेट, क्या हो गया? थ्रेट। थ्रेट मतलब होता है डर। सो शॉर्ट्स किस चीज़ को रेफरेंस करता है? इसका राइट आंसर होगा सेल्फ अवेयर। एस से स्ट्रेंथ, डब्ल्यू से वीकनेस, ओ से अपॉर्चुनिटी, टी से थ्रेट। ओके, कोई भी चीज़ को हमें तैयारी करना है, सक्सेस पाना है, तो उसके लिए सबसे पहले हमें अपना स्ट्रेंथ पता होना चाहिए, साथ ही साथ अपना वीकनेस क्या है वो पता होना चाहिए। फिर अगर अपॉर्चुनिटी आया मिलता है तो उसको विश मतलब वेस्ट नहीं करना है। एंड लास्ट में थ्रेट, थ्रेट मतलब जो चीज़ हम लोग सोच लिए करना है उसके लिए उसके जो भी प्रॉब्लम आती है उससे डरना नहीं है। इस यही है शॉर्ट्स। और शॉर्ट्स किससे रिलेटेड है? वो सेल्फ अवेयर से। क्लियर है। नेक्स्ट हम लोग सिक्स नंबर देखते हैं, competition develop sportsmanship and dash among the cadet. प्रतियोगिता कैडेट्स में खेल के प्रति भाईचारा और डैश को बढ़ावा देता। गेम रूल को, ओके, टीम स्पिरिट, इंड्योरेंस या कॉन्फिडेंस। राइट आंसर होगा कॉन्फिडेंस। जो कंपटीशन होता है ना उसमें हम लोग भाईचारा, स्पोर्टमैनशिप के साथ खेलते हैं और टीम स्पिरिट एक साथ मिलके। आप अकेले कोई गेम नहीं जीत पाओगे अगर पूरे टीम का सपोर्ट नहीं होगा तो। सेवेंथ नंबर है to do what is to be done even in the absence of order is called. किसी भी काम को बिना आदेश के जब पूरा करते तब उसे कहते हैं फेथफुल, करेज, leadership या इनिशिएटिव। राइट आंसर है इनिशिएटिव। ये भी एक PREVIOUS YEAR का क्वेश्चन है। ओके, नेक्स्ट है एट नंबर क्वेश्चन क्या हमारा, the process by which one is inspired to act in the desired manner. ठीक है, जब कोई इच्छित अपने मन से, अपने मन से करने के लिए कोई काम प्रेरित होता है उस प्रक्रिया को क्या कहते हैं? डिसीजन लेना, मोटिवेशन, जजमेंट या ड्यूटी। राइट आंसर होगा मोटिवेशन। ओके, मतलब अपने मन से कुछ करना, जैसे आपको पढ़ाने का मन करता है, अपने मन से करोगे तो आप ज़्यादा दिन तक करोगे, वो उस that comes from motivation, motivation से आता है। ओके, नेक्स्ट है nine number, Ability to deal with others without creating offence involves understanding of human nature and consideration for the feeling of other is called. English में जब नहीं समझ में आए, बहुत बड़ा क्वेश्चन होता है, वो हिंदी को पढ़ लीजिएगा, आसानी से समझ में आ जाएगा। बिना किसी को दुख पहुंचाए, किसी को दुख पहुंचाए हुए बिना उसके भावनाओं को समझना क्या कहलाता है? लॉयलिटी, वफादारी नहीं, जस्टिस ये भी नहीं होगा, टैक्ट ये हो सकता है, इनिशिएटिव, राइट आंसर है टैक्ट। ये भी PREVIOUS YEAR का क्वेश्चन है जो पूछा गया है। नेक्स्ट 10 नंबर देखते हैं, one of the main reason for communication failure, संवाद के फेल होने का महत्वपूर्ण कारण क्या है? नॉइज, साइलेंट, म्यूजिक या वर्क। राइट आंसर है म्यूजिक। ओके, नेक्स्ट 11 नंबर देखते हैं, how does NCC play major role in personalitydevelopment of cadet. NCC cadet का व्यक्तित्व विकास किस तरह से करती है? ड्रिल से करती है, कंपटीशन से होता है, एडवेंचर एक्टिविटीज। राइट आंसर है ऑल ऑफ द अबव। ठीक है, नेक्स्ट ट्वेल्व नंबर, 12 नंबर देखते हैं क्या है। Dash teaches self control and correct behaviour at all times. क्या हमें like an self control and correct behaviour किससे हमें सीखने को मिलता है? मैनर्स से, टाइम मैनेजमेंट से, personalitydevelopment से या डिसिप्लिन से? राइट आंसर है डिसिप्लिन। अगर किसी में डिसिप्लिन है तो उसमें ऑटोमेटिकली सेल्फ कंट्रोल होगा, करेक्ट बिहेवियर होगा, उसको पता है कहाँ क्या बोलना, कब कैसा व्यवहार करना है। क्लियर है? एंड इस क्वेश्चन को ना अलग तरीके से भी पूछ सकता है। यहाँ पर बोलेगा discipline teaches dash and dash at all times. Discipline हमें क्या क्या सिखाता है? तो सेल्फ कंट्रोल सिखाता है एंड करेक्ट बिहेवियर। इस तरीके से भी ये पूछ सकता है। नेक्स्ट है 13 number, a healthy dash is a core determination of a strong personality. एक स्वस्थ डैश मजबूत व्यक्ति को निर्धारित करती है। एक स्वस्थ क्या? ब्रेन, बॉडी, सेल्फ इमेज या नन। राइट आंसर होगा सेल्फ इमेज। ब्रेन भी आप सोचोगे ब्रेन भी तो हो सकता है, बट यहाँ लिखा हुआ व्यक्तित्व, पर्सनालिटी को डेवलप करेगा आपका सेल्फ इमेज। सपोज आपका इमेज खराब है, आपने कुछ कांड किए हुए हो, तो आप बताइए आपका पर्सनालिटी कैसा होगा? उतना अच्छा नहीं होगा, समाज में आपको अलग नज़र से देखा जाएगा। वहीं अगर आपका पर्सनालिटी बहुत ही अच्छा, सबके साथ आप समान व्यवहार करते हो, अच्छे मैनर्स से रहते हो, तो आपको सब अच्छे बोलेंगे ना। सो सेल्फ इमेज इंपॉर्टेंट है एक हेल्दी पर्सनालिटी के लिए। सेल्फ डेवलपमेंट, ये एक PREVIOUS YEAR का क्वेश्चन है, ओके, ये पीवाईक्यू है, सारे बहुत सारे पीवाईक्यू हैं। Self development is a dash factor influencing personality. Self development किस चीज़ को इन्फ्लुएंस करता है? वो इन्फ्लुएंस करता है लाइफ स्किल को, हमारे लाइफ स्किल को। अगर आप में सेल्फ डेवलपमेंट है, आ, कुछ आप में कमी है, आपको कोई बताता है और आप उसको इम्प्रूवमेंट करते हो, तो इसमें ऑटोमेटिकली आपका ना लाइफ स्किल होगा, किसी और का थोड़ी। तो ऑलवेज अगर कोई आपको कमियों को बताता है ना, उसको एक्सेप्ट कीजिए एंड आप उसको में सुधार कीजिए।
यही है अगर आप आगे बढ़ना रियली चाहते हो, ना कि उस पर रिएक्ट करके उसके साथ झगड़ा करना। Okay, next sixteen number, autocrat and democratic are style of. निरंकुश नेतृत्व शैली और लोकतांत्रिक नेतृत्व शैली के किसके टाइप है? मैनेजमेंट के, leadership के, ट्रेनिंग के या personalitydevelopment के? राइट आंसर होगा पर्सनल leadership के। ओके, नेक्स्ट होगा eighteen number, types of a team are. Team के प्रकार है, इनमें से कौन से टीम का प्रकार है? ध्यान से देखिएगा। Functional team, problem creating team, religious team, D all of the above. कभी आपने सोचा है कोई ऐसा टीम है जो प्रॉब्लम क्रिएट क्रिएट करता नहीं होगा? रिलीजियस टीम भी नहीं है। राइट आंसर होगा फंक्शनल टीम। नेक्स्ट है eighteen number, time management help us to. समय प्रबंधन हमारी मदद करता है किसमें? डेली प्लानिंग में, वंडर में, वर्क में या डी नन। राइट आंसर होगा डेली प्लानिंग करने में हमारी मदद करता है टाइम मैनेजमेंट। ठीक है, next nineteen number, I M A is situated, Indian military academy कहाँ पर है? पुणे में, चेन्नई में, देहरादून में, बिहार में। राइट आंसर है देहरादून में। ओके, सो देहरादून कहाँ पर है? उत्तराखंड। और पुणे में क्या है? एनडीए यानी कि खड़गवासला। क्लियर है। Next twenty number, a man character is made in dash years of the life. एक आदमी का व्यक्तित्व, कैरेक्टर किस टाइम पे बिल्ड होता है? या अर्ली एज में, मिडिल में या ओल्डर में? अर्ली एज में, जब आ, कोई व्यक्ति तेरह चौदह या फिर टीन एज में रहता है, उस समय उसका व्यक्तित्व विकास होता है। क्लियर है, कैरेक्टर। नेक्स्ट, अभी जो हम लोग ट्वेंटी के बाद क्वेश्चन देखेंगे, अभी के जो नेक्स्ट क्वेश्चन है personalitydevelopment के, वो टेन मार्च जो रिसेंट में एग्जाम हुआ ना टेन मार्च को, दो दिन पहले, उसमें पूछा गया था। वो सारे क्वेश्चन को अभी हम लोग देखेंगे, वो भी personalitydevelopment और leadership के टॉपिक का। ओके, नेक्स्ट जो अभी हम लोग बीस क्वेश्चन करने वाले हैं, ये ना टेंथ मार्च, टेन मार्च को आपके एग्जाम में आया था। कब आया था? टेंथ मार्च को आपके एग्जाम में आया था, दस मार्च को। ठीक है, जो इस बार एग्ज़ाम हुआ दस मार्च को बी सर्टिफिकेट का, उसके एग्ज़ाम में ये आया था। अभी जो नेक्स्ट क्वेश्चन करने वाले हैं, तो ये सबको तो ज़रूर आप लोग कर लीजिएगा। पहला क्वेश्चन है, dash is the ability to generate new ideas by combining, changing और रिप्लाइंग एग्जिस्टिंग आइडियाज। क्या है? मौजूदा विचारों के संयोजन, परिवर्तन या पूर्ण उपयोग करके नए विचारों को उत्पन्न करने की क्षमता को क्या कहते हैं हम? ऑप्शन है क्रिएटिव थिंकिंग, डिसिसिवनेस, एनालिसिस या कॉन्फिडेंस। राइट आंसर होगा क्रिएटिव थिंकिंग। मतलब जो आपके पास कुछ आइडिया है उसमें को चेंजेस कौन करेगा? जब कोई दूसरा क्रिएटिव सोचेगा तभी ना उसको चेंज कर सकते हैं। वही है, बस सेम आपको वर्ड को समझना है क्या बोल रहा है, फिर आपको उसके अप्रोप्रिएट ऑप्शन को देखना है। नेक्स्ट है ट्वेंटी टू नंबर, ये अभी जो सारे ये दस मार्च को पूछा गया था आपके बी सर्टिफिकेट के एग्जाम में।
Why self awareness crucial for personalitydevelopment? व्यक्तिगत विकास के लिए आत्म जागरूकता क्यों महत्वपूर्ण है? सेल्फ अवेयरनेस क्यों इंपॉर्टेंट है? सेल्फ अवेयरनेस का मतलब क्या है? अपने आप को जानना। सेल्फ अवेयर, अवेयर मतलब तो पता, सेल्फ मतलब खुद को, खुद को जानना, खुद का क्या स्ट्रेंथ है, क्या मजबूती पॉइंट है, क्या वीकनेस पॉइंट है, ठीक है, इसी को सेल्फ अवेयरनेस बोलते हैं। पहला point, to ignore others, no, ये नहीं होगा। To enhance understanding of one self, ये हो सकता है। अवॉइड चैलेंज को अवॉइड नहीं करना। Improve communication skill, no. Right answer होगा B, to enhance understanding of one self. Self awareness का मतलब है अपने आप को जानना, वो बहुत ज़रूरी है पर्सनालिटी को डेवलप करने के लिए। नेक्स्ट है twenty third number, a person who adhere to high moral standard is well dash member of the society. एक व्यक्ति जो उच्च नैतिक मानकों को पालन करता है वो समाज का डैश सदस्य होता है। मतलब कोई एक आपके सोसाइटी में होगा ना आदमी जो, अ, हर एक नैतिक नैतिकता को फॉलो करता है, उसको क्या, उसको समाज में कैसे देखा जाता है? डिसिप्लिन आदमी हो सकता है, अनरिस्पेक्टेड नहीं, उसको तो बहुत ज़्यादा रिस्पेक्ट मिलता है। इनग्रेंड नहीं। ऑप्शन ए डी में से कन्फ्यूजन हो सकता है, वो डिसिप्लिन आदमी भी हो सकता है, रिस्पेक्टेड, तो ज़्यादा रिस्पेक्टेड। कोई हाई मोरल वाला अच्छा आदमी है, ना स्मोकिंग करता, ना नॉन वेज खाता है, सबको, सबके साथ अच्छा बर्ताव करता है, उसको रिस्पेक्ट मिलता है सोसाइटी में। क्लियर है? Next twenty four number, self awareness involves knowing yourself in your personality and accepting oneself spite of your. Hindi में पढ़ते हैं, आत्म जागरूकता, खुद को, अपने व्यक्तित्व को जानना और हमारे देश के बावजूद खुद को स्वीकार करना। सेल्फ अवेयरनेस मतलब अपने आप को जानना and at the same time imperfection, अपने कमियों को भी जानना, स्टबर्ननेस, सेल्फिशनेस या ग्रीडनेस। ओके, राइट आंसर होगा इम्परफेक्शन। सेल्फ अवेयरनेस मतलब होता है अपने जो मजबूती पॉइंट है उसको भी जानना एंड साथ ही साथ जो आप में कमी है उसको स्वीकार करना। क्योंकि, क्योंकि बहुत जन आपने देखा होगा, आप किसी को कुछ उसके कमियों के बारे में बताओगे ना तो वो चिढ़ जाता है, गुस्सा करता है, बट वहीं आप में जो कमी है उसको एक्सेप्ट कीजिए एंड आगे की ओर बढ़िए, उसमें सुधार लाइए, यही है सेल्फ अवेयरनेस। क्लियर है? Next twenty five number, when we dash from problems we give up the opportunity to develop our skill and potential. जब हम लोग कोई प्रॉब्लम को क्या करते हैं तब हम लोग जो कोई स्किल या कुछ नया सीखने का अपॉर्चुनिटी को छोड़ देते हैं। रिजॉल्व, जब कोई प्रॉब्लम को सॉल्व करेंगे तो हमारा स्किल बढ़ता है ना, ना कि छूटता है। बी स्कैप, स्कैप होगा राइट आंसर है। जब हम लोग कोई प्रॉब्लम को छोड़ देंगे ना, सपोज आपको कोई प्रॉब्लम आया, आप उसको छोड़ दिए तो आपको जो, अ, स्किल डेवलपमेंट होगा आपने वो मिस कर दिया। सपोज होता ना, आप सपोज गांव में हो, आपको फ़ोन आता है ncc से, भाई तुमको कल कैंप मिल रहा है, आना है कल कॉलेज। आप बोलते हो नहीं जाएंगे, मेरा शादी है।
तो शादी इन द सेंस किसी और का शादी मैं अटेंड करने आया हूँ, मैं नहीं जा पाऊँगा। हियर आपके पास प्रॉब्लम था, आप जाके, अगर आप जाते तो कुछ नया स्किल डेवलप करते, नया चीज़ देखते, बट आपने स्किप कर दिया, आप उससे भाग गए, तो आपको मैं जो अपॉर्चुनिटी है वो आपने मिस कर दिया। सेम ऐसे मैं भी अपने ncc में एक बार मैं ये अपॉर्चुनिटी मिस कर चुका हूँ। सो इस वजह से ये मुझे ज़्यादा, बहुत ज़्यादा एक्सपीरियंस है। अभी भी वो दिन याद है जब मैं सेकेंड ईयर में था, तब हमारे जो थर्ड ईयर के एसीओ सर ने मुझे स्पेशली फ़ोन किया था, मुझे और मेरे फ्रेंड को, कि कैंप है जाना, आई थिंक कोई नॉर्थ ईस्ट स्टेट था, नॉर्थ साइड में, ओके, कोई कैंप था। So I think leadership camp था और सम कैंप था, आपको वहाँ जाना है, बट I said नहीं जा सकते हैं, गांव में है, I can't available, but same I lost the opportunity, उस जगह पे कोई और गया। तो इस तरह से I wish कि आप लोग ऐसा अपॉर्चुनिटी मिस ना करोगे। आप सी सर्टिफिकेट के लिए आपके पास और एक मौका, सी सर्टिफिकेट में अच्छे अच्छे कैंप आते हैं। आरडीसी तो आपको नहीं जाने को मिलेगा सी सर्टिफिकेट में, आ, जा भी सकते हो बट चांस की जगह सी में नहीं मिलता ज़्यादा चांस, बी को ज़्यादा मिलता। फिर आप आईएमए कैंप कर सकते हो, कोई leadership कैंप, ट्रैकिंग कैंप, वो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, मैं आपको ज़रूर बताऊंगा कब कौन से कैंप आते हैं। Next twenty six six number, what is the primary goal of personalitydevelopment in the NCC? NCC में व्यक्तित्व विकास का प्राथमिक लक्षण क्या है personalitydevelopment का? leadership क्वालिटीज़ को बढ़ाना, इम्प्रूविंग एकेडमिक परफॉर्मेंस, ये भी नहीं है, डेवलप आर्टिस्ट स्किल ये हो सकता, mastering technical expert, no. Right answer होगा leadership क्वालिटी को बढ़ाना हमारा प्राइमरी गोल होता है। नेक्स्ट है twenty seven number, what is the significance of the NCC song? NCC song का क्या महत्वपूर्ण इंपॉर्टेंस है हमारे डेवलपमेंट में? म्यूजिकल परफॉर्मेंस देता नहीं, sense of patriotism and pride, हाँ, राइट आंसर होगा बी। ये हमारे अंदर में पेट्रोटिज्म की भावनाओं को जागृत करता है, इसलिए ना नेशनल सॉन्ग का इंपॉर्टेंट है इतना। Next twenty eight number, why is courage consider a crucial trait in personalitydevelopment? व्यक्तियों के विकास में साहस को एक महत्वपूर्ण गुण क्यों माना जाता है? क्या हमारे नॉलेज को बढ़ाता है? ओके। हिंडर्स इन प्रोग्रेस, ये हमारे प्रोग्रेस को रुकावट डालता नहीं। It allow to person face challenges, yes. Personalitydevelopment में जो करेज है ना, करेज मतलब साहस हमें सिखाता है कि चैलेंजेस को कैसे फेस करें। क्लियर है? Twenty nine number, how does the NCC promote a sense of patriotism in it cadet for personalitydevelopment? व्यक्ति के विकास के लिए ncc अपने कैडेट में देशभक्ति की भावना कैसे बढ़ाता है? एडवेंचर एक्टिविटीज़ को कंडक्ट करके, चलिए इससे एक तरीके से बढ़ता, वो उसमें साहसिक कार्य होता है एडवेंचर एक्टिविटी, देशभक्ति नहीं बढ़ता। देशभक्ति बढ़ता है सोशल सर्विस से और नेशनल इवेंट से, ओके। एंड सर्टिफिकेट एग्जाम से नहीं बढ़ता है, एकेडमिक परसेट ये से भी नहीं होगा। personalitydevelopment के लिए और देशभक्ति के लिए आपको सर्विस करना पड़ेगा। और एडवेंचर एक्टिविटीज़ मीन्स पहाड़ों में चढ़ना, it's not a type of patriotism, okay, वो साहसिक कार्य होता है।
थर्टी नंबर क्वेश्चन क्या है, lack of communication breeds dash in our relationship. संचार में कमी हमारे रिश्तों में डैश पैदा करती है। आप, अ, किसी के साथ कम्युनिकेशन नहीं करोगे अपने दोस्तों में, अ, किसी भी साथ, किसी भी के साथ, तो क्या होगा उससे आपके रिलेशनशिप में प्रॉब्लम आएगी, अंडरस्टैंडिंग, अपॉर्चुनिटी या फीलिंग। ऑब्वियसली ये प्रॉब्लम बढ़ेगा। किसी के साथ आप झगड़ा हुआ, आप उसके साथ बातचीत करके मैटर को नहीं सॉल्व करते तो क्या होगा, धीरे धीरे और बढ़ते रहेगा। समझ में आया? बस आपको ऐसे ही क्वेश्चन को समझना, फिर तो टिक कर दोगे यार। थर्टी वन नंबर क्या है, following measures help in reducing the communication gap. निम्नलिखित उपाय संचार अंतराल को कम करने में मदद करता है। इनमें से कौन सा है जो, अ, कम्युनिकेशन गैप को कम करता है? प्लेइंग प्लेन अहेड, आगे की योजना बनाना नहीं, having a sense of humour ये हो सकता है, listen to the suggestion made by others, D all of the above. Right answer होगा ऑल ऑफ the above. सारे चीज़ों को हमें सुनना चाहिए, वो कम्युनिकेशन गैप को कम करता है। नेक्स्ट थर्टी टू नंबर क्या है, प्रिंसिपल ऑफ टाइम मैनेजमेंट, समय प्रबंधन के कुछ सिद्धांत। Develop a personal sense of time, yes. Concentrate on high return activities, yes. Daily and weekly planning अच्छा हेल्प करता है टाइम मैनेजमेंट, हमें अपने टाइमिंग को बनाने में, कोई जिसमें हाई रिटर्न्स मिलता है उस पर ध्यान देना, all of the above. Next है thirty three number, what is the significance of utilising technology tools in time management. कुछ टेक्नोलॉजिकल टीम, अ, टेक्नोलॉजिकल जो टूल्स होता है उसका यूज़ हम ncc कैडेट कैसे कर सकते हैं। ओके, ऑप्शन को आप ध्यान से देखिए। Technological tools are unnecessary for time management. जो टेक्नोल क्वेश्चन को समझ लीजिए सबसे पहले। टेक्नोलॉजिकल टूल्स जो मतलब सपोज आप कैंप में हो, आप कैंप में हो, आपको कुछ नोटिस हर एक कैडेट्स के कैडेट्स तक पहुंचाना, तो आप क्या करोगे, हर एक के पास जा जा के बोलोगे कि भाई तुमको कल ये करना है, ये करना है, इतना बजे उठ जाना है, ऐसे करोगे? या फिर आप बस टेक्नोलॉजी का यूज़ करोगे, फ़ोन का, सबको ग्रुप में लाओगे, ग्रुप बनाओगे और एक बार मैसेज कर दोगे तो सबके पास पहुंच जाएगा। ये टेक्नोलॉजिकल यूज़ हुआ टूल्स का, फ़ोन का हो गया, कोई भी घड़ी का। ओके, तो इससे हमारा काम क्या हुआ, आसान हुआ। ठीक है, हम लोग शेड्यूल बना सकते हैं। तो ऑप्शन ए तो गलत हो गया, बी भी गलत हो गया, ये बोल रहा है कि कॉम्प्लिकेट बना देता, नहीं, ऑप्शन सी राइट आंसर होगा। इससे हम लोग ऑर्गेनाइजेशन एंड मैनेजिंग टास्क अच्छे से कर सकते हैं। क्लियर है? And D all of the above, ये तो नहीं होगा, ऑल ऑफ the above नहीं होगा, C number is right answer. Thirty four number, how can team work and collaboration contribute to the development of social skill and NCC among NCC cadet. Team work और सहयोग ncc कैडेट के बीच सामाजिक कौशल के विकास में कैसे योगदान देते हैं? Okay, team work and collaboration irrelevant नहीं, हमें तो टीम वर्क ही सिखाया जाता है ना ncc में। फिर team work and collaboration lead isolation, isolation का मतलब होता है अलग करना, आप कोविड में ये वर्ड सुना था, आइसोलेट करना, उसके टीम वर्क हमें अलग कर देता नहीं, ये हमको साथ में लाता है team work. So right answer होगा C number, team work and collaboration foster positive interaction और कम्युनिकेशन एंड रिलेशनशिप बिल्डिंग। मतलब सारे में कम्युनिकेशन को बढ़ाने में टीम वर्क हेल्प करता है हमें। सी नंबर राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है 35 number, how can NCC cadet demonstrate proper dining etiquette during formal events. Formal event के दौरान ncc कैडेट उच्च भोजन शिष्टाचार का प्रदर्शन कैसे कर सकते हैं? देखिए इस क्वेश्चन को ध्यान से समझिए। ncc कैडेट उच्च भोजन शिष्टाचार, आप कैंप किए हो, कैंप में जब आपको खाना मिलता, कैडेटों का खाना अलग होता है, ज़मीन में कहीं भी जो भी बिछा दिया रहता है, ओके, और उसके ऊपर हम लोग कैडेट कहीं भी खा लेते हैं। बट आपने देखा होगा ऑफिसर, ऑफिसर लोगों के लिए ऑफिसर मैस रहता है, उनके लिए अलग टेंट रहता है जहाँ पर ऑफिसर लोग खाते हैं। आपके कर्नल सर हो गए, ए ओ सर हो गए, वो सब खाते हैं ऑफिसर मेंट में, बी एच एम सर। तब सपोज आपको वहाँ मौका मिला बैठ के खाने का, तो आप कैसे खाओगे? सब पूरा खाना को एक साथ मिला के बस खाओगे या फिर फॉक चम्मच के यूज़ करोगे? ऑब्वियसली है कुछ आप मेंटेन करोगे ना एटिक्यूट, क्या करोगे? चलिए देखते हैं ऑप्शन। फॉक और स्पून करोगे यूज़, चलिए ठीक है। अच्छा प्लेट्स का, प्लेट से मतलब नहीं है आप क्या खा, कैसे खा रहे हो। इग्नोरिंग डाइनिंग एटिक्यूट, बिना कोई एटिक्यूट का आप खाओगे नहीं। ऑप्शन डी होगा right answer. Proper table manners, कि आपको खाने के समय बात उतना नहीं करना, अगर बात करोगे तो पोलाइट कन्वर्सेशन करोगे, ओके, खाना ज़्यादा गिराना नहीं है, कुछ टेबल मैनर्स का आप अप्लाई करोगे खाने के समय ऑफिसर लोगों के साथ, अदरवाइज फ्रेंड के साथ तो जैसा मन के खा लोगे। नेक्स्ट है normally consist of employees who must work together effectively daily to manufacture entire product. Hindi में पढ़ते हैं, इंग्लिश में नहीं समझ में आया। क्या है, आमतौर पर ऐसे कर्मचारी शामिल है जिन्हें संपूर्ण उत्पाद या सेवा के निर्माण के लिए प्रतिदिन प्रभावित ढंग से एक साथ काम करना होता है। इसको क्या कहते हैं? प्रॉब्लम सॉल्विंग टर्म्स या self manage teams, cross functional team या फिर all of the above. Okay, ये क्या होगा इसका right answer? D, all of the above. कोई भी देखिए उत्पाद को बढ़ाने के लिए आपको मैनेज करने वाले चाहिए, सेवा के लिए आपको cross functional team, problem solving teams चाहिए। ओके, आप आ, ऐसे ही थोड़ी आप कोई भी प्रॉब्लम सॉल्व करोगे, एक टीम में बैठ के एक साथ मिल के डिस्कस करोगे। ओके, कुछ आपसे क्रॉस क्वेश्चन भी करेंगे कि ये करेंगे तो वो क्या होगा, लाइक this. सो इसके लिए क्या इंपॉर्टेंट है, ये सारे टीम होना चाहिए, प्रॉब्लम सॉल्विंग टीम्स भी, सेल्फ मैनेजिंग टीम्स भी, cross functional team, all of the above. Next thirty seven number, dash is a small number. ये देखिए, ये क्वेश्चन रिलेटेड है पहला नंबर, जो सबसे पहला क्वेश्चन हमने किया ना, सेम वही क्वेश्चन है, बस वर्ड बड़ा लिख दिया है। हमने जो भी क्वेश्चन अभी तक किया ना, सेम सेम टाइप के रहेंगे, बस वर्ड अलग रहेगा, ठीक है, कुछ चेंजेस रहेंगे वर्ड में, अदरवाइज आंसर सेम रहेगा, इससे बाहर नहीं आएंगे। क्या है पढ़ते हैं हम, ये 10 मार्च को आया था एग्जाम में। पूरक दक्षता वाले कर्मचारियां एक छोटी संख्या में, छोटी संख्या 2 या 3 जन 5 जन, छोटी संख्या में सामान्य प्रदर्शन लक्ष्य, एक समान लक्ष्य को और कामकाजी संबंध के लिए प्रतिबद्ध रहते हैं और जवाबदेही रहते हैं। क्या कहते हैं यार, पहला क्वेश्चन क्या था, 200 अधिक लोग जब कोई एक सामान्य लक्ष्य के लिए काम करते हैं, क्या कहते हैं, टीम, खत्म। सेम इसी तरह क्वेश्चन रहेंगे, बस थोड़ा वर्ड घुमा के रहेगा, अदरवाइज नथिंग। इसको भी देखिए, इसको तो आप खुद पढ़ोगे तो निकाल लोगे। ncc में सार्वजनिक भाषा कार्यक्रम के दौरान कैडेट्स के लिए अपनी शारीरिक भाषा के प्रति जागरूक रहना क्यों महत्वपूर्ण है? कैडेट्स को अपनी शारीरिक भाषा, मतलब आप पब्लिक स्पीकिंग कर रहे हो उस समय क्या बॉडी लैंग्वेज का इंपॉर्टेंट रहना ज़रूरी है? हाँ, बहुत ज़रूरी है बॉडी लैंग्वेज। क्या है, ऑप्शन ए पढ़िए ध्यान से, body language is irrelevant during public speaking, मतलब पब्लिक स्पीकिंग के समय बॉडी लैंग्वेज का कोई इंपॉर्टेंस नहीं है। रॉन्ग, इंपॉर्टेंस बहुत है, ठीक है। आपका बॉडी लैंग्वेज से पता चल जाता है कि क्या बोलोगे आप, कैसे आपका पर्सनालिटी है। फिर awareness of body language enhance करता है आपके इफेक्टिवनेस को, and message and public speaking. Right answer है बी, ठीक है। Next thirty nine number, where is thirty nine number here, okay thirty eight think, okay this was the last question. चलिए अभी हमने पर्सनालिटी के जो टॉपिक है उसको हमने अभी कंप्लीट कर लिया है, ओके। एंड अभी नेक्स्ट हम लोग क्या देखेंगे, nationalintegration के टॉपिक को, ठीक। अभी जो नेक्स्ट टॉपिक हम लोग देखेंगे वो है nationalintegration and general awareness. ये जो है आपके एग्जाम में हमेशा अक्सर पूछा जाता है, कुछ 10 नंबर 15 नंबर के, okay. B and C certificate, okay, आप बी सर्टिफिकेट के लिए भी कर सकते हो, objective क्वेश्चन है, ओके। चलिए देखते हैं सबसे पहला क्वेश्चन क्या है, आप पढ़िए, आप इसका आंसर खुद दे सकते हो। First number, dash is called iron man of India. Bharat का लौह पुरुष किसे कहा जाता है? सबको पता है, सरदार वल्लभ भाई पटेल, इनका बहुत बड़ा स्टेचू भी बना हुआ है गुजरात में। नेक्स्ट है, Dronacharya award is given to the best. Dronacharya पुरस्कार किसे दिया जाता है? क्रिकेटर को, फुटबॉलर को, कोच को या टीचर? आप बताइए द्रोणाचार्य कौन थे? वो एक टीचर के तरह थे, बट एज ए टीचर ही थे, बट वो एक कोच कहला, अभी प्रेजेंट में स्पोर्ट कोचेस को दिया जाता है द्रोणाचार्य अवार्ड, ओके। एंड जो उसके स्टूडेंट, जो भी खिलाड़ियों को अर्जुन अवार्ड दिया जाता है। Which cricketer got Arjun award? Arjun award cricketer को दिया जाता है, मतलब जो स्पोर्ट मेन है, और स्पोर्ट कोचेस को द्रोणाचार्य। अर्जुन अवार्ड किसको मिला हाल ही में? मोहम्मद शमी को। क्लियर है। Next four number, four number question क्या है हमारा? Constitution of India was adopt on. Bharat का संविधान कब स्वीकार किया गया, कब लिया गया है? 1950 में नहीं, 26 नवंबर 1949, ओके, 26 जनवरी 1950 को तो लागू हुआ था, 29 अगस्त नहीं, 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को हमारा संविधान को एडॉप्ट किया गया और उसको लागू किया गया 26 जनवरी 1950 को। क्लियर है। नेक्स्ट 5 नंबर क्या है? India derive its name from the river. Bharat का नामकरण किस नदी से हुआ है? गंगा, इंडस, सतलुज, रावी। सो इंडस से। क्लियर है। नेक्स्ट 8 नंबर हमारा क्या है? Baisakhi is a famous festival. Baisakhi कहाँ का प्रमुख त्यौहार है? पंजाब का, सबको पता है। नेक्स्ट 8 नंबर क्या है? The sacred scripture of Sikhism. सिखों का प्रमुख धर्म, धर्म ग्रंथ क्या है? गुरु ग्रंथ साहिब। गीता किसका है? हिंदुओं का। क्लियर है, हिंदुओं का। बाइबिल है आपका क्रिश्चियन का, ठीक है, क्रिश्चियनिटी का, क्रिश्चियन का होता है बाइबिल। नेक्स्ट है कुरान, कुरान होता है मुस्लिमों का। ओके, ये स्क्रेड मतलब पवित्र धर्म ग्रंथ होता है जिसको वो फॉलो करते हैं। नेक्स्ट है वृंदावन गार्डन कहाँ पर स्थित है? कर्नाटका में, ये पूछा गया पिछले साल PREVIOUS YEAR में। नेक्स्ट है महाभारत किसने लिखा? महर्षि वेद व्यास। और वाल्मीकि में ने क्या लिखा है? रामायण। और तुलसीदास जी ने क्या लिखा है? श्री रामचरितमानस। और हनुमान चालीसा भी आप बोल सकते हो जिसमें लिखा है। Home rule movement was started by, home rule आंदोलन किसने शुरुआत किया था? महात्मा गांधी, एनी बेसेंट, पंडित जवाहरलाल नेहरू। कौन होंगे? एनी बेसेंट। क्लियर है, बी नंबर। 11 नंबर क्या है? India's national sign is, Bharat का राष्ट्रीय साइन क्या है? अशोक स्तंभ। Clear. Next 12 number, national flag was adopt, राष्ट्रीय ध्वज कब लिया गया? सो इसका राइट आंसर होगा 22 जुलाई 1947, स्वतंत्रता से पहले। क्लियर है, तब ना हमने 47 को फहराएंगे फ्लैग। 13, आई थिंक 12 नंबर हो गया। 13 नंबर क्या है? प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया, भारत के राष्ट्रपति कौन है प्रेजेंट में? आ, इसे लिखा हुआ कुछ नहीं है बट प्रेजेंट में कौन है? द्रौपदी मुर्मू। आप ऑप्शन से भी अंदाजा लगा सकते हो। नेक्स्ट है 14 number, who is the CM of UP, Uttar Pradesh के मुख्यमंत्री कौन है? Yogi Adityanath. Next for 15 number, there are dash number of directorate in NCC. NCC के कितने निदेशालय हैं? सत्रह। सत्रह, जिसमें से आर्मी के पूछेगा कितना है, हमने लास्ट वीडियो में देखा आर्मी के 12 हैं, ठीक है। और एयरफोर्स, एयरफोर्स के कितने डायरेक्टरेट हैं? 3, 12 3 15 हो गया। और बचा नेवी, नेवी के कितने डायरेक्टरेट हैं? 2। क्लियर है, 17 डायरेक्टरेट है ncc के टोटल, जिसमें से आर्मी के 12 हैं, एयरफोर्स के 3 हैं, नेवी के 2 हैं। गेटवे ऑफ इंडिया कहाँ पर है? मुंबई में, न्यू दिल्ली में इंडिया गेट है। नेक्स्ट है 19 नंबर, डल लेक कहाँ पर है? डल झील श्रीनगर में। ओके, चिल्का झील उड़ीसा, उड़ीसा में क्या है? चिल्का झील, ये भी पूछा जा सकता है, चिल्का।
Next eighteen number, Kaziranga national park कहाँ पर है? असम में, जहाँ पर एक सिंग वाला गेंडा पाया जाता है। Which policy was followed by the British in India? British के द्वारा भारत में कौन सा नियम लागू किया गया था? डिवाइड एंड मल्टीप्लाई नहीं, डिवाइड एंड रूल, सबको पता है डिवाइड एंड रूल। उसको डिवाइड करो, दो राज्य को डिवाइड करो, फिर दोनों में रूल करो। ओके, अब नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं क्या है। वंदे मातरम किसने लिखा था? रविन्द्रनाथ टैगोर नहीं, बंकिम चंद्र चटर्जी, यस राइट है, रविन्द्रनाथ टैगोर ने जनगण मन लिखा था। ओके, अब नेक्स्ट और कुछ क्वेश्चन को देखते हैं। Next 21 number, the NCC training is imparted at dash level. NCC में डैश स्तरों पर प्रशिक्षण दिया जाता है, 4 5 3, राइट आंसर है 5 है। ओके, आप ये किसी भी जगह पूछा जा सकता है, 5 राइट आंसर होगा 5, क्लियर है। Next 22 number, what is the capital of Gujarat? Gujarat की राजधानी क्या है? गांधीनगर, क्लियर है। मुंबई तो महाराष्ट्र का है। What is the capital of Nagaland? Nagaland के क्या राजधानी? कोहिमा, ठीक है। Next 24 number, what is the capital of Tamil Nadu? Tamil Nadu का कैपिटल क्या है? Hyderabad. Okay, next 25 number, जय जवान जय किसान का नारा किसने दिया था? लाल बहादुर शास्त्री ने। Next question, Gautam Buddha was born in, Mahatma Buddha का जन्म कहाँ हुआ? लुम्बिनी, बोध गया, सारनाथ, कपिलवस्तु। कहाँ पर हुआ था बोध, गौतम बुद्ध का जन्म? लुम्बिनी में, ठीक है। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं नेप, जो नेपाल में है, 28 नंबर क्या है? दीन इलाही वॉज फाउंडेड बाय, दीन इलाही किसके द्वारा स्थापित किया गया था? अकबर। अकबर ने इसकी स्थापना की गई थी दीन इलाही, और उसका सबसे पहला उपासक कौन था? Birbal. 29 number, Sati system was abolished by, Sati system को किसने खत्म किया? Lord William Bentinck, Lord Clive, Lord Robert Clive, Lord Wellesley, Lord Canning. Right answer है लॉर्ड वेल्से। क्या है? लॉर्ड वेल्से, ठीक है। नेक्स्ट है thirty number, thirty number question क्या है हमारा? सिपाही विद्रोह, सिपोई म्यूटिनिटी की शुरुआत कहाँ से हुई? मेरठ से। ओके, मंगल पांडे ने स्टार्ट किया था। अब नेक्स्ट और कुछ क्वेश्चन को देखते हैं हम लोग इसी टॉपिक के। ये जो क्वेश्चन आप देख रहे हो, ratio of the national flag length to width, राष्ट्रध्वज के अनुपात लंबाई एंड चौड़ाई में क्या है, ये एक ना PREVIOUS YEAR का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी है, पिछले साल ये पूछा गया भी है और इस साल 10 मार्च को भी तो यही पूछा गया था। क्या था? 10 मार्च को भी ये आपके पूछा गया था एग्जाम में। राइट आंसर क्या होगा? थ्री इस टू टू, लंबाई 3 चौड़ाई 2। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। नेक्स्ट को है अलीगढ़ इज फेमस फॉर, अलीगढ़ क्यों फेमस थे? लॉक्स के लिए, तालों के लिए, ठीक है। Next 33 number, first Indian to go into space, प्रथम भारतीय अंतरिक्ष में जाने वाले पहले कौन थे? भारतीय पूछा गया, राकेश शर्मा, और ये एक एयरफोर्स का ऑफिसर थे, स्क्वाड्रन लीडर इनका रैंक था, ये भी पूछ सकता। Next 34 number, first women defence minister, Bharat के प्रथम महिला रक्षा मंत्री कौन है? निर्मला सीतारमन। फर्स्ट प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी, ठीक है। नेक्स्ट है 30, Ayodhya is situated in the bank of, Ayodhya किस नदी के किनारे स्थित है? So we all know Saryu river के। ओके, नेक्स्ट है 38 नंबर, थर्टी एट नंबर क्या है? Okay, land of five rivers, पांच नदियों की भूमि किसे कहते हैं? पंजाब को। ओके, ये पूछा जाता है, मेरे ncc इनरोलमेंट के टाइम ये आया था, एग्जाम में भी आता। पोंगल, पोंगल कहाँ सेलिब्रेट किया जाता है? पोंगल किस राज्य में मनाया जाता है? पंजाब, केरला, कर्नाटक या तमिलनाडु। राइट आंसर होगा केरला में। क्लियर है। नेक्स्ट है forty one number, Ghoomar is a popular dance. Ghoomar कहाँ का? राजस्थान का। Okay, next highest military honour is सर्वश्रेष्ठ सेना पुरस्कार क्या है? पीवीसी। क्लियर है, Paramvir Chakra. Forty three number highest civilian award Bharat Ratna, जो बहुत ही कम लोगों को दिया जाता है। Forty four number NCC cadet in NCC activities are consider as a troops. Clear है, क्या समझा जाता है? ट्रूप्स। हर एक ncc कैडेट को काम ट्रूप्स में बांटा जाता है। I hope आपको ये सारे भी क्लियर हो गए होंगे। एंड uh, ये सारे कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक थे जो हमने personalitydevelopment और leadership के किए, और nationalintegration के भी पूछा जा सकता है। एंड इसके साथ साथ जीसीआई, करेंटली में जीसीआई गर्ल्स कैडेट इंस्ट्रक्टर, इसका फॉर्म निकला। अगर आप ncc सी सर्टिफिकेट है आपके कोई सीनियर तो आप उसको बता सकते हैं। ये भी पूछा गया है जीसीआई का फुल फॉर्म क्या होता है, गर्ल्स कैडेट इंस्ट्रक्टर, ये दस मार्च को पूछा गया था। क्लियर है? ओके, एंड इसके साथ और एक था सीओसी, सीओसी का फुल फॉर्म क्या होता है? ओके, सेंट्रल ऑर्गेनाइज्ड कैंप, ये दोनों का फुल फॉर्म पूछा गया था नेशनल अवेयरनेस में और इंटीग्रेशन में। ओके, आप लोग ये याद कर लीजिएगा। I hope आपको इस वीडियो के बाद नेक्स्ट वीडियो में हम लोग क्या कौन से टॉपिक को कवर करेंगे, हेल्थ एंड हाइजीन को, डिजास्टर मैनेजमेंट को, adventure activities and border and coastal areas के टॉपिक को भी हम लोग कवर अप करेंगे। Okay, and I hope this video is helpful for everyone. So thank you for watching, keep watching and keep learning.